देखे एक शाब्ध है आपत्ति पूर्ण तो इस्टूडियों में आपत्ति पूर्ण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थवरों मतलब होता हैं दोनों में जानेंगे एक्साम्पल से सेंटेंसेस में यूज़ करके अच्छी तरह से समझेंगे तो चली वीडियो को स्टाट करते हैं आपत्ति पूर्ण का अर्थवरों मतलब हिंदी इंग्लिश दोनों में हिंदी में सबसे पहले समझते हैं आपत्ति पूर्ण मतलब होता है आपत्ति जनक, विवादास्पद, जगडे का एतराज किये जाने के काबिल निंदनीय, लिवाद, ग्रष्ट मतलब आपत्ति पूर्ण, इंग्लिश में आपत्ति पूर्ण को बोलते हैं अब्जेक्श्नेबल, आफेंसिब, अनिप्लेजेंट, दिस अग्रिएबल, डिएटेबल, डिस्प्युटेबल, डिस्प्लेजिंग, अनिक्सेप्टेबल and एटेसी मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्त हो सकते हैं आत्ति पूर्ण के एक्जाम्पल से सेंटेंसे में समझते हैं जिसे बोलेंगे आम बोल चालमी तो इस तरह से शब्ट को प्रियोग करेंगे हम लोग कि मुझे उस फिल्म में हिंसा सच्मुच अपत्तिपूर्ण लगी मतलब एंग्लिश में I found the violence in that film really objectionable तो really objectionable का मतलब सच्मुच अपत्तिपूर्ण दूसरा example एक मुझे तुमारा लहजा पसंद नहीं आया यह होती वास्तों में मुझे यह बहत अपत्तिपूर्ण लगा है या अपत्तिजनक लगा है मतलब एंग्लिश में I don't like your tone young woman In fact I found it highly objectionable तो objectionable का मतलब आपत्तिजनक या आपत्तिपूर्ण ठीका दूसरा आपने आपत्तिपूर्ण शप्त को हिंदी और इंग्लिश में example के साथ में अच्छी तरह से समझ दिया है Thanks for watching ये जुके यार Desk